अच्छो जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पर हम क्या सीखेंगे यहाँ पर हम आपको डिवाइड करना सीखेंगे जैसे हम निमेरिकल का डिवाइड करते थे उसी तरह से हम यहाँ पर एजबरा का डिवाइड करेंगे डिवाइड पी एक्स बाइड ग्स कुस्चन है डिवाइड पी एक्स बाइग ग्स वेर पी एक्स प्लस थी एक्स स्कॉइर माइनस वान and gx is equal to x 1 plus x यहाँ पर question आप देखें यह बच्चो यह question हमेशा इधर उधर जब इसकी जो order है power का वो increase में जबकि हमेशा इसका decrease power होना चाहिए so we can write it 3x square plus x minus होए ठीक है और it can be written x plus 1 now we divide x plus 1 स हम इसको divide करेंगे 3x square plus x minus 1 यहाँ पर 3 है यहाँ पर coefficient 1 है तो here we take 3 3 बचा 3 और यहाँ power x है कि 1 है यहाँ 2 है so we can take here power 1 1 and 1 becomes power multiply में same को अगर base होता है तो power add होती है ऐसे x into x तो इसकी power इसकी power हो जाएगे 1 plus 1 बराबर x power 2 तो यहाँ जाएगा x square 3x का 1 में करेंगे तो plus 3x now we change sign okay this is cancelled out यह minus 2x minus 1 यहाँ minus है तो हम यहाँ भी minus ही लेंगे और 2 लेंगे तो 2 का x में करेंगे तो 2x minus 2 now we change sign okay you cancel out 2 से 1 less हो जाएगा तो 1 आएगा plus 1 का तो यह quotient हो गया 3x minus 2 और remainder हो गया 1 तो इस question में हम यह देखा कि हमारा जो quotient है 3x minus 2 है और remainder जो है 1 है ठीक है तो इस फार्मूला आप में समय होई कर चक फार्मूला है डिवीडेंड इसकाल टू डिवाईजर इंटू क्वाईटन्ड लसे डिमेंड इस फार्मूले का आफ लाईज़ाई करके हम चक कर सकते हैं यह हमारा डिवाईजर है quadrant है remainder अगर यह दोनों को multiply करके share करें तो यह हमारा मिल जाएगा और check here यहाँ पर है आपका x plus 1 multiply है 3x minus 2 remainder है 1 तो यहाँ से x को 3 में करेंगे तो 3x square minus 2x plus 3x minus 2 1 का 3 में 3x 1 का 2 minus 2 plus 1 यह हो जाएगा 3x square 3 में से 2 less होगा plus x आएगा minus 2 से less होगा minus 1 और यह आपके फिर हाँ यह है divided और इसकल 2 होगा है divided तो इस तरह से we can check now similarly we can check the question now we can jump on 7 अब हम 7 को आपकरते हैं चले है यहाँ पर given है divide 3x की पावर 4 minus 4x की पावर 3 minus 3x minus 1 by x minus 1 तो हम यहाँ x minus 1 से इसको डिवाइड करेंगे 3x की पावर 4 4x की पावर 3 3x minus 1 ठीक है बच्चो यहाँ पर you can see coefficient 1 and this is coefficient 3 so we multiply 3 बंजा 3 means यहाँ पर 3 टेक करेंगे तो 3 बंजा 3 and यहाँ पावर 1 है हमें 4 लाना है तो भी टेक यहाँ पर x की पावर 3 x की पावर 3 को x में करेंगे तो x की पावर 4 हो समझ गे अब हम now we multiply 3 x cube minus 1 into minus 3 x cube sign change करेंगे this is cancel out we subtract minus 4 minus plus 3 x cube from minus 4 x cube then becomes x minus cube minus 3 x here minus 1 so we take minus x cube x so we take x square to minus x cube minus यहाँ पर x square नहीं है x square को हमें करेंगे तो x square इसको आगे हम लिखेंगे और यह plus यह plus cancel out minus 3 x plus x square minus 1 यहाँ पर पावर 2 भीच में है तो कोई बात नहीं अब मोई ध्यान दखना है कि जो पावर 2 है जो हईस पावर है इसको हमें डिवाइड करना है यहाँ 2 है यहाँ 1 है तो अभी टेक यहाँ पर plus x x का x में हो जाएगा आपका x square x का मज में minus x okay बीच चेंज साइन तो यह cancel out minus 2 x minus 1 यहाँ minus है तो यह टेक minus 2 minus 2 x plus 2 यह साइन चेंज होगा यह cancel out होगा 2 में से 2 और 1 दोले साइन minus का है तो यह minus 3 हाजएगा और यह अपर remainder हो जाएगा sorry कहां पर question close होगे minus 1 3 x cube minus 3 x का cube 3 x 4 minus यह 4 से बने होगा है minus x cube minus 3 x minus 1 minus यहाँ टेक किया तो minus x cube minus minus यह plus होगा minus minus यह plus होगा minus minus यह plus होगा यह plus होगा यहां minus आएगा, यहां भी minus आएगा, और इसके बाद, यहां minus है, तो हमें minus यहां लेना चाहिए, तो, यह minus है, तो हम यहां minus लेगे, और यह minus होगा, यह plus में आएगा, minus x, x minus x square, minus minus plus x होगा, यहां sin change हो जाएगा तो यह माइनस होगा तो यह आपका होगा 4 और यहां फिर 4 टेक करेंगे माइनस 4 तो यह 4 x हो जाएगा और यह प्लस 4 वचा 4 प्लस 4 और यहां 4 ओगा यह पैंसल ओट हो जाएगा पर यहाँ जाएगा आपका minus 5 और यह आपका remainder हो गया तो आपका आपको अटेंट हो गया, 3x का क्यूब, माइनस x स्कार, माइनस x, माइनस 4, और रिमेंडर रिचिएल तो, माइनस 5, यह आपका अंसर हो, ओके, वह आप समझे गए, नाउ वी दू, कुस्टेन नमबर, एकजामपल नमबर 8, ओके बच्चों, एकजामपल नमबर 8, एकजामपल नमबर 8, यहाँ पर लो, यहीं जामपल, 9, तरह कितना है, फाइंड रिमेंडर, प्रिमेंडर, और डिवाइडिम, एक्स क्यू प्लस वन बाई, एक्स प्लस वन, ओके, और, इस कुस्टेन नमबर 9 में क्या है, फाइंड रिमेंडर, यहाँ भी है, फाइंड रिमेंडर, रिमेंडर, फाइं, एक्स की पावर 4, प्लस एक्स की पावर 3, माइनस 2, एक्स स्क्राइर, प्लस एक्स, प्लस 1, इस डिवाइड वाई, एक्स, माइनस 1, और यहाँ पर एक्जाम्पल नमबर 10 है, चक, चलिए अब क्वेशन पहले इसको कर लेते हैं, तो यहाँ पर हमें, एक्स, प्लस 1 से डिवाइड करना है, स्क्राइक्स क्यू, फ्लस 1 को, ओके, तो यहाँ पर एक्स हैं, यहां एक्स्क्यू गाई, सो भी तेक एक्स स्क्राइb, एक्स स्क्राइद, x में x q, x square का 1 में, plus x square, so we change sign, cancel out, 1 minus x square, यहां highest power x की power 2 है, so we take minus x यहां पर, x का x में minus x square, x का 1 में खरेंगे तो minus x होगा, now we change sign, 1 minus x, now यहां minus है, तो हम यहां minus 1 लेंगे, minus 1 का x में minus x, minus 1 का minus, sorry यह तो plus है, तो आप आहां plus लेंगे, यहां भी plus आएगा, यह प्लस है, प्लस है, प्लस आएगा, तो यह plus x, plus 1, now we change sign, यह पैंसल लेंगे, रिमंडर 0 होगा, तो यहां पर रिमंडर इचाएगा, तो यहां पर रिमंडर इचाएगा, तो यहां पर हम, now here, we do not divide, this by x minus 1, we put the value of x in the equation, to solution है, x minus 1 is equal to 0, then x is equal to 1, px is equal to x q power 4 plus x ka cube minus 2 x square plus x plus 1, here, we put the value of x is equal to 1 at the place of x, in the question, तो यहां पर हम, value को put करेंगे, 1 की power 4 plus 1 की power 3 minus 2, 1 kai square plus 1 plus 1, okay, it becomes 1, it becomes 1, it becomes 2, 1 plus 1, okay, 2 is equal to 2 minus 2, px is 2, 2 say to cancel, it is equal to 2, the remainder is equal to 2, 2 हो गया, और यहां पर हम आपकों सुआएगा, in this question, check, whether, the polynomial, Qt is equal to 4t ka cube plus 4t ka square minus t minus 1 is multiple of 2t plus 1, okay, now we put the value, solution है, 2t plus 1 is equal to 0, then, t is equal to minus 1 by 2, we put the value, pt is equal to, अब यहां पर यह question है, pt is equal to 4t ka cube, 4t ka square minus t minus 1, p, minus 1 by 2, 4 minus 1 by 2 ka cube, 4 minus 1 by 2 ka cube, minus minus 1 by 2 minus 1, 4 into minus 1 by 8, 4 into 1 by 4, 4 into 1 by 4, minus plus 1 by 2 minus 1, 4 to the 8, 4 set 4 cancel out, it is equal to minus 1 by 2, plus 1 minus, plus 1 by 2 minus 1, once 1 cancel, this area cancel, it is equal to 0, for all it is equal to 0, factored, आई यहां एहां adalah झांवारी प् Xinबेशआ़